हेलो गाइज, आप लोगों ने डॉक्टर से कई बार इंजेक्शन लगवाया होगा या फिर डॉक्टर को इंजेक्शन लगाते हुए देखा होगा। डॉक्टर इंजेक्शन लगाते समय बहुत ही सावधानी बरतते हैं, लेकिन कई बार इंजेक्शन बनाने वाली फार्मास्यूटिकल कंपनियों से इंजेक्शन की नीडल के डिफेक्टेड यानी खराब पार्ट बन जाते हैं और वो नीडल के डिफेक्टेड यानी खराब पार्ट मार्केट तक पहुंच जाते हैं। जैसे ही डॉक्टर इन खराब नीडल को या कमजोर सुई को इंजेक्शन लगाते समय किसी के शरीर में इंजेक्ट करते हैं तो ऐसी खराब सुइयां मरीज के शरीर के अंदर ही टूट जाती हैं, क्योंकि ऐसी खराब सुइयां या तो आगे से थोड़ी बहुत मुड़ी हुई होती हैं या नीडल की गर्दन के पास से कमजोर या क्रैक होती हैं। इसलिए इंजेक्शन लगाने से पहले सुई को हमेशा चेक करना चाहिए कि वो कहीं से मुड़ी हुई तो नहीं है या वो थोड़ी बहुत क्रैक तो नहीं है, क्योंकि सभी डॉक्टर की ये मेंटालिटी होती है कि सुई पैकिंग से निकाली गई है और बिल्कुल नई है, लेकिन नई सुई या पैकिंग वाली सुई भी खराब हो सकती है। चलिए अब जानते हैं कि अगर सुई टूटकर सुई का टुकड़ा मरीज के शरीर के अंदर रह जाए तो क्या करें। लेकिन उससे पहले आपको जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। सुई अगर अंदर रह गई तो वो धीरे धीरे हिल हिल कर शरीर के अंदर के सारे टिश्यूज को इंजर्ड कर सकती है, यानी वो सुई हमारे शरीर के अंदर सारी मसल्स में धीरे धीरे घाव बना देगी और इन्फेक्शन की वजह से मरीज की मौत भी हो सकती है, क्योंकि सुई बहुत नुकीली होती है और जैसे जैसे हमारा शरीर हिलेगा वो सुई इधर उधर होगी और अंदर जख्म बना देगी। इसलिए जब भी ऐसा हो जाए, यानी अगर मरीज के शरीर के अंदर सुई टूट जाए तो मरीज को हिलने डुलने ना दें, उसको वैसे ही लेटा रहने दें। कई बार सुई टूटने के बाद थोड़ी बहुत बाहर दिख सकती है, ऐसी सुई को आप किसी नुकीले इंस्ट्रूमेंट से खींचकर बाहर निकाल सकते हैं। अगर सुई मरीज के शरीर के अंदर टूट जाए और दिखे ही ना तो ऐसी कंडीशन में मरीज के शरीर के उस भाग का सी आर्म एक्सरे करवाएं। सी आर्म एक्सरे मशीन में सी जैसी दिखने वाली आर्म होती है जो शरीर के किसी भी भाग का एक्सरे कर सकती है। सी आर्म एक्सरे मशीन द्वारा एक्सरे करने से ये पता चल जाता है कि टूटी हुई सुई शरीर के किस भाग में और कहां पर पड़ी हुई है। फिर डॉक्टर शरीर के उस भाग की सर्जरी करके वहां से सुई को निकाल देते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से सी आर्म एक्सरे मशीन से पता लगाकर और सर्जरी करके टूटी हुई सुई को बाहर निकाला जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आपके साथ कभी भी ऐसा हो तो आप भी ध्यान रखें। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।